जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन आपके अपने परिवार Accountingguru में। आशा करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की जो पढ़ाई है वो बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो बाबू आज की क्लास में हम बात करेंगे अपने CA foundation valuation of a goodwill यानी पार्टनरशिप के यूनिट सेकंड की हम बात करेंगे। और इस यूनिट में आपको कुछ पॉइंट पढ़ने हैं और वो क्या-क्या पॉइंट हैं देखिए ज़रा। सबसे पहले आपको ये जानना है कि meaning and feature of a goodwill, दूसरा क्या है आपका factor affecting value of the goodwill, तीसरा है आपका need of valuation of a goodwill, चौथा है आपका टाइप ऑफ गुडविल, और लास्ट है आपका वैल्यूएशन ऑफ अ गुडविल। यानी कहने का मतलब है इस यूनिट में आपको ये पांच पॉइंट पढ़ने हैं और ये पांच पॉइंट पढ़ने के बाद आपका ये यूनिट क्या, क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो आज की क्लास में हम लास्ट से स्टार्ट करेंगे, यानी सबसे पहले हम आपको वैल्यूएशन ऑफ गुडविल के बारे में बताएंगे और after completing the valuation of goodwill फिर हम ये बाकी का जो पोर्शन है, चाहे मीनिंग, फीचर, फैक्टर, नीड या टाइप, ये सब हम आपको बाद में क्या कराएंगे, इसको कंप्लीट करवाएंगे। तो अभी आज की क्लास में हम वैल्यूएशन ऑफ गुडविल के बारे में चर्चा करेंगे। तो जब भी, भी आप वैल्यूएशन ऑफ गुडविल की बात करते हो, हेडिंग डाल लीजिए जरा सभी लोग, valuation of a goodwill, heading डाल लेंगे सभी लोग, वैल्यूएशन ऑफ अ गुडविल। देखो जब भी, भी आप वैल्यूएशन ऑफ गुडविल की बात करते हो तो गुडविल का जो वैल्यूएशन होता है वो आपका तीन फॉर्मूले के द्वारा या तीन मेथड के द्वारा किया जाता है। कितने मेथड के द्वारा किया जाता है? तीन मेथड के द्वारा किया जाता है, जिनमें सबसे पहला मेथड है आपका एवरेज प्रॉफिट मेथड। सबसे पहला मेथड आपका क्या है, मेरे साथ लिखिएगा, एवरेज प्रॉफिट मेथड। ये हमारा सबसे पहला मेथड है जिसमें हम आपका गुडविल कैलकुलेट करते हैं। तो सबसे पहला मेथड हमारा क्या है, एवरेज प्रॉफिट मेथड। मेरे साथ ये चार्ट बना लीजिए ताकि आप एक बार में ही आपको पूरा का पूरा क्या हो जाएगा, आपका रिवीजन हो जाएगा। ठीक है, दूसरा मेथड होता है बाबू हमारा सुपर प्रॉफिट मेथड। दूसरा हमारा क्या होता है आपका सुपर प्रॉफिट मेथड। ठीक है, दूसरा हमारा क्या है आपका सुपर प्रॉफिट मेथड। और तीसरा मेथड होता है हमारा कैपिटलाइजेशन मेथड, या आप इसे कहते हैं कैपिटलाइजेशन प्रॉफिट मेथड भी कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं आपका कैपिटलाइजेशन प्रॉफिट मेथड। लिखिए ज़रा जल्दी से, कैपिटलाइजेशन प्रॉफिट मेथड। ठीक है, तो ये आपके तीन मेथड हैं जिनके द्वारा आप अपना गुडविल को क्या करते हो, कैलकुलेट करते हो। ठीक है, तो आज हम इन तीनों मेथड को कवर करेंगे, इन तीनों मेथड के बारे में हम आपको बताएंगे।
नोट करिए ज़रा जल्दी से। तो आज हम इन तीनों मेथड को क्या करेंगे बेटा, वन बाय वन एक्सप्लेन करेंगे। आप लोग इसको फटाफट क्या कर लीजिए, बना लीजिए। तो सबसे पहला क्या है आपका एवरेज प्रॉफिट मेथड, दूसरा क्या है हमारा सुपर प्रॉफिट मेथड, और तीसरा हमारा क्या है कैपिटलाइजेशन प्रॉफिट मेथड। अच्छा एक चीज़ और सुनो, जब आप कैपिटलाइजेशन प्रॉफिट मेथड की बात करते हो ना <clears throat> तो कैपिटलाइजेशन प्रॉफिट मेथड आपको दो मेथड से पढ़ना पड़ेगा। कितने मेथड से पढ़ना पड़ेगा आपको? दो मेथड से पढ़ना पड़ेगा। एक है आपका एवरेज, लिखिए मेरे साथ, average capitalisation method, average capitalisation method, और दूसरा है हमारा सुपर कैपिटलाइजेशन मेथड। दूसरा हमारा क्या है आपका सुपर कैपिटलाइजेशन मेथड, ठीक है, सुपर कैपिटलाइजेशन मेथड। तो जब आप कैपिटलाइजेशन मेथड की बात करते हो तो कैपिटलाइजेशन मेथड में आपके कितने मेथड आए हैं? आपके दो मेथड हैं। एक है हमारा एवरेज कैपिटलाइजेशन मेथड और दूसरा क्या है हमारा सुपर कैपिटलाइजेशन मेथड। इतना पॉइंट आप सबका क्लियर हो गया। तो चलिए फिर अब सबसे पहले हेडिंग डाल दीजिए आप एवरेज प्रॉफिट मेथड का। तो जब आप एवरेज प्रॉफिट मेथड की बात करते हो, लिखो ज़रा, हेडिंग डालो ज़रा सभी लोग, एवरेज प्रॉफिट मेथड। तो जब आप एवरेज प्रॉफिट मेथड की बात करते हो तो एवरेज प्रॉफिट मेथड में आपको दो स्टेप याद रखने हैं। कितने स्टेप याद रखने हैं? दो स्टेप याद रखने हैं। यानी इस मेथड में आपका गुडविल सिर्फ और सिर्फ दो स्टेप से कैलकुलेट हो जाएगा। कितने स्टेप से कैलकुलेट हो जाएगा? दो स्टेप से कैलकुलेट हो जाएगा। लिखिए ज़रा, there are following step, there are following step, there are following step. सबसे पहला मेथड या सबसे पहला स्टेप है आपका कैलकुलेट, लिखिए कैलकुलेट एवरेज प्रॉफिट, यानी ये आपका पहला स्टेप है कैलकुलेट एवरेज प्रॉफिट। और इस कैलकुलेट एवरेज प्रॉफिट में हमारा एवरेज प्रॉफिट कैसे निकलेगा, देखो एवरेज प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है, लिखिए ज़रा, average profit is equal to total profit Average profit is equal to total profit divided total number of year. Average profit का फॉर्मूला क्या होता है बेटा आपका? Total profit upon total number of year. मेरे साथ बोलते रहिए और जब आप बोलेंगे ना तो आप यकीन मानो जब ये क्लास ख़त्म हो जाएगी अगले एक घंटे के बाद तो आपको ये सारे मेथड याद रहेंगे। एवरेज का क्या मेथड होता है, सुपर का क्या होता है, या फिर आपका कैपिटलाइजेशन का क्या होता है। तो पहला स्टेप क्या था हमारा? कैलकुलेट एवरेज प्रॉफिट। अब बाबू हमारा दूसरा स्टेप है, लिखिए ज़रा, calculate goodwill amount. Calculate goodwill amount. तो अब देखिए गुडविल अमाउंट कैसे निकलेगा हमारा। पहला स्टेप क्या था हमारा? कैलकुलेट एवरेज प्रॉफिट। दूसरा स्टेप क्या है हमारा? कैलकुलेट गुडविल अमाउंट। और ये गुडविल कैसे निकलेगा देखेंगे ज़रा। Goodwill is equal to average profit, देखिए मेरे साथ और बोलते रहिए, average profit into number of year purchase, number of year purchase, ठीक है, नंबर ऑफ ईयर परचेज। और सुनिए ध्यान से, ये नंबर ऑफ ईयर परचेज आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा, तो आपको यहाँ पर कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि सर ये नंबर ऑफ ईयर परचेज हम कैसे निकालेंगे। तो नंबर ऑफ ईयर परचेज आपको क्या किया रहेगा बेटा? गिवन इन क्वेश्चन, ठीक है, ये भी लिख लीजिएगा, given in question. Point clear हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? ठीक, पॉइंट क्लियर हो गया। चलिए अब फटाफट एक काम करते हैं, एक छोटा सा सवाल लगा लेते हैं और छोटे से सवाल के बाद फिर हम कुछ और बातें इसमें करेंगे। एवरेज प्रॉफिट मेथड को लेकर कुछ और एडजस्टमेंट हैं जिनको हम क्या करेंगे आपको बताएंगे। तो फिलहाल इन दोनों स्टेप में किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं ना। पहला स्टेप क्या था? कैलकुलेट एवरेज प्रॉफिट, जिसका फॉर्मूला क्या है आपका? Average profit is equal to total profit upon total number of year. और फिर उसके बाद दूसरा क्या है आपका? कैलकुलेट गुडविल, और इसका फॉर्मूला क्या है आपका? Average profit, average profit into number of year purchase. ठीक है, आइए एक क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन देखिए क्या लिखा है, लिखिए, देखिए आपको, अ, चार साल का प्रॉफिट आपको दिया है, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल। पहले साल का प्रॉफिट है आपका तीस हज़ार, दूसरे का है आपका पचास हज़ार, तीसरे का है आपका चालीस हज़ार और वो भी लॉस में, वो भी किसमें आपका लॉस में। फिर उसके बाद चौथे साल का आपका नब्बे हज़ार प्रॉफिट, कितना है आपका नब्बे हज़ार प्रॉफिट। अब आपसे क्वेश्चन कहता है calculate goodwill amount, calculate goodwill amount और नंबर ऑफ ईयर परचेज की अगर हम बात करें तो नंबर ऑफ ईयर परचेज, ये क्वेश्चन में साफ-साफ लिखा रहेगा आपके, ठीक है। नंबर ऑफ ईयर परचेज मान लीजिए आपका 2.5 ईयर है, आपका क्या है 2.5 ईयर है। बात समझ में आ गई? तो देखो आपको कितने साल का प्रॉफिट दिया है बाबू, चार साल का प्रॉफिट दिया है। तीस हज़ार, पचास हज़ार माइनस चालीस हज़ार, यानी माइनस चालीस का मतलब ये लॉस है ना, और फिर बाकी आपका नब्बे हज़ार क्या है आपका प्रॉफिट। आइए तो देखो आप अपने स्टेप से चलो, जब आप एग्ज़ाम में इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना तो आपको स्टेप याद रखने हैं और स्टेप के साथ साथ किस स्टेप में कौन सा पॉइंट आपको निकालना है ये याद रखना है। तो भाई सबसे पहला हमारा स्टेप क्या था, कैलकुलेट एवरेज प्रॉफिट, यानी एवरेज प्रॉफिट का फॉर्मूला हमारा क्या है, टोटल प्रॉफिट। अब टोटल प्रॉफिट का मतलब ये जो आपको प्रॉफिट दिया गया है इन सबको आप क्या करिए, जोड़िए। चलिए एक काम करिए, जोड़ेंगे तीस हज़ार प्लस पचास हज़ार प्लस, अच्छा ये आपका लॉस है तो लॉस का बैलेंस क्या करेंगे, जोड़ेंगे कि माइनस कर देंगे, माइनस कर देंगे, और प्लस आपका क्या नब्बे हज़ार। और फिर कहता है टोटल नंबर ऑफ ईयर, तो ये कितने साल का प्रॉफिट है आपका, चार साल का प्रॉफिट है, तो डिवाइड किससे करेंगे, चार से। अच्छा एक बात बताइए, मान लीजिए पाँच साल का प्रॉफिट होता तो, तो डिवाइड किससे करते आपका, पाँच से डिवाइड करते। मान लीजिए छः साल का प्रॉफिट होता तो डिवाइड किससे करते आपका, छः से डिवाइड कर देते। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो बाबू ज़रा जल्दी से आप मुझे जोड़ कर बताएंगे कितना आएगा आपका। मैं कैलकुलेटर इस्तेमाल करता हूँ, जल्दी से आप बताएंगे। देखो तीस पचास अस्सी हो गया है ना, अस्सी माइनस चालीस करेंगे तो चालीस आ गया, और चालीस प्लस नब्बे अगर हम कर देंगे तो मेरे ख्याल से एक लाख तीस हज़ार आ जाएगा। सही कह रहा हूँ कि गलत कह रहा हूँ, है ना? तो आप एक काम करो, जल्दी से अब इसको माइनस करो, क्या करेंगे, सॉरी डिवाइड करो, एक लाख कितना आया था तीस हज़ार, और डिवाइड कर देंगे किससे, चार से। तो चार से, हाँ, तो चार से अगर हम काटेंगे तो आ, देखा जाए तो चार, चार का टेबल पढ़िए, चार का चार आठ बारह, बारह आया ना, तो यहाँ पे तीन आ गया, बचा कितना आपका एक, फिर दो, फिर बचा कितना।
जी बिल्कुल, आंसर कितना आ गया आपका? बत्तीस पाँच सौ रुपया, ठीक है। तो आपका एवरेज प्रॉफिट कितना आ गया आपका? बत्तीस पाँच सौ। क्लियर हो गया। अब दूसरा स्टेप आपका क्या है, जल्दी से बताओ। कहता है कैलकुलेट गुडविल, और गुडविल का फॉर्मूला क्या था कि आपका average profit into number of year purchase. Number of year purchase बेटा जी कितना दे रखा है क्वेश्चन में? 2.5 दे रखा है। कितना दे रखा है आपका? 2.5। तो एवरेज प्रॉफिट कितना है आपका? बत्तीस पाँच सौ इंटू आपका क्या? 2.5। बेटा कितना गुडविल आ जाएगा? बत्तीस पाँच सौ इंटू टू पॉइंट फाइव, यानी आंसर आ गया इक्यासी हज़ार दो सौ पचास रुपया। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कोई दिक्कत, कोई समस्या? देखो बहुत इजी है, एवरेज प्रॉफिट मेथड तो इतना ज़्यादा इजी है कि पूछो भी ना। और एक चीज़ और बताऊं, एवरेज प्रॉफिट मेथड से ज़्यादा इजी तो सुपर प्रॉफिट मेथड है, और सुपर प्रॉफिट मेथड से ज़्यादा इजी क्या है आपका? कैपिटलाइजेशन है। कसम से, कसम खिलवा लो। अब आप कहोगे सर यकीन नहीं है, ठीक है इंतज़ार करो, उसका भी जवाब अभी आपको मिलेगा। तो अभी यहाँ पे इतना बात समझ में आ गया। चलिए अब एक छोटा सा नोट लिखिए, नोट, कुछ बातें और कर लेते हैं नोट के माध्यम से। लिखिए, सम टाइम, <clears throat> बाहर का फैन देखो बंद है, लाइट नहीं है ना। लिखो some time, some time some abnormal item to be consider, item to be, to be consider नहीं, include, to be included in current profit, in current year profit. Sometime some abnormal item to be included in current year profit. देखो अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि सर ये एबनॉर्मल क्या होता है। देखो एबनॉर्मल का मतलब ये होता है आपका कि जैसे जो चीज़ें आप कंटिन्यू कर रहे हो, जो चीज़ें आप क्या कर रहे हो, कंटिन्यू कर रहे हो, वो तो नॉर्मल हो गया। जैसे सपोज करिए आप रोज़ नहाते हैं तो ये हो गया नॉर्मल, सही है। लड़कों की बात, अच्छा लड़कों में थोड़ा नियम उल्टा है। लड़कों में क्या होता है कि दो दिन में एक बार नहा लिए, तीन दिन में एक बार नहा लिए, ठंड की तो बात ही ना करो। हमारे एक मित्र हैं, हमको याद है, वो आ, जब ठंड आती थी तो ठंड उसी दिन नहाते थे जिस दिन खिचड़ी होती थी, बाकी महीना महीना भर बिता देते थे वैसे, पलवा उलवा में इनके यार जुआ पड़ जाता था। मतलब ऐसे ऐसे बकासुर टाइप के हमारे भी दोस्त हैं। आपके भी ऐसे दोस्त होंगे जो दो तीन महीना नहीं नहाते हैं, कहते हैं ठंड लगती है। अरे दुनिया छोड़ो यार, हमारे एक तो भैया हैं, ठीक है, दरोगा हैं, हाँ दरोगा हैं। अरे जान दो यार, पता चला है गड़बड़ा जाएगा मामला। तो अच्छा चलो ठीक है, बता ही दे रहे हैं। वो उनका ये है कि हफ्ते में, अब तो पता नहीं नौकरी वोकरी मिल गई है तो सुधर गए होंगे, जब तक नौकरी नहीं मिलती थी तो उनका ये रहता था कि अगर कहीं जाना है बाहर तो नहाएंगे, और अगर कहीं नहीं जाना है तो फिर क्या ज़रूरत है, क्या ज़रूरत है, घर में इतने सारे परफ्यूम किस लिए आए हैं, मार लेंगे, फुस फुस करेंगे। अच्छा ठंडी में अच्छी अच्छी बात, जैसे गर्मी में क्या होता है, चेहरा वेहरा काला वाला होने लगता है ना धूप से या धूल मिट्टी से, ठंडी में तो इंसान गोरा होने लगता है, ठीक है। तो खैर अब इसी बात पे हम थोड़े से नॉर्मल और एबनॉर्मल को समझते हैं। जैसे अगर आप सामान बेच रहे हो, खरीद रहे हो, तो बेटा ये नॉर्मल घटनाएं हैं। लेकिन जैसे अगर आपसे मैं पूछूं कि बेटा आपके Business में चोरी हो गई, क्या हो गई, चोरी हो गई, तो ये जो चोरी हुई है ये भी एक इवेंट है कि नहीं है? ये भी एक इवेंट है। तो क्या ये इवेंट आपके लिए नॉर्मल कंसीडर होगा या एबनॉर्मल कंसीडर होगा? सर एबनॉर्मल कंसीडर होगा, क्योंकि आपके यहाँ तो रोज़ तो चोरी नहीं होती ना। जैसे अभी आज एक बच्ची मेरी क्लास में आई, कह रही है सर मेरा एक हज़ार चोरी हो गया, एक बार पहले पाँच सौ चोरी हुआ था, अभी एक दो दिन पहले फिर पाँच सौ चोरी हो गया। मैंने कहा तुम्हारे साथ ये नॉर्मल घट रहा है, क्योंकि पहले भी चोरी हो चुका, अभी भी चोरी हुआ, तो ये भी नॉर्मल है। लेकिन ये जो चोरी का ट्रांजैक्शन है या जो चोरी का इवेंट है, क्या ये Business में नॉर्मल देखा जाएगा? नहीं है सर, हो सकता नहीं, होगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि सीसीटीवी कैमरा क्या करने के लिए लगवाया गया है? आप दुकानों पे जाते हो तो वहाँ लिखा रहता है ना, आप कैमरे की नज़र में हैं। मतलब बताइए, हमको वो प्रिडिक्ट क्या कर दे रहे हैं कि कुछ करने से पहले सोच लेना कि कैमरे की नज़र में हो, खेला हो जाएगा तुम्हारे साथ। यानी ऐसी घटनाएं जो कि साल भर में दो तीन बार घटती हैं, तो वो घटनाएं आपकी क्या कहलाती हैं? एबनॉर्मल कहलाती हैं। क्लियर हो गया बेटा? मतलब पाँच छः साल में एक दो बार घट जाएं, चोरी चोरी हो जाए, आग लग जाए, भूकंप आ जाए या लॉटरी लग जाए, तो ये आपके लिए क्या हो जाएगा, नॉर्मल माना जाएगा या एबनॉर्मल माना जाएगा? आंसर है सर एबनॉर्मल माना जाएगा। तो अब इसी एबनॉर्मल को ध्यान से सुनिएगा बाबू, इसी एबनॉर्मल इवेंट पर आपको आपके Account में या आपके पास दो तरीके से प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। आपके Account में कितने तरीके से प्रभाव पड़ेगा? दो तरीके से प्रभाव पड़ेगा। पहला क्या कि या तो इस नॉर्मल, सॉरी, इस एबनॉर्मल घटना की वजह से आपको क्या होगा, लॉस होगा, या तो इस एबनॉर्मल घटना की वजह से आपको क्या होगा, प्रॉफिट होगा। सही है कि नहीं है बताइए भाई। जैसे लॉटरी लग गई तो हमारे लिए प्रॉफिट हुआ कि नहीं हुआ? जवाब दीजिए, प्रॉफिट हुआ कि नहीं हुआ? सर हुआ। चोरी हो गई तो हमारे लिए लॉस होगा कि नहीं होगा? होगा कि नहीं होगा? हाँ ना में बताओ ना, होगा सर। तो अब अगर इन ट्रांजैक्शंस को, इन इवेंट को अगर आप अपने प्रॉफिट और लॉस में रखते हो तो सीधी सी बात है, एबनॉर्मल इवेंट की वजह से अगर लॉस हुआ है तो आपका प्रॉफिट रिड्यूस हो जाएगा, और एबनॉर्मल प्रॉफिट की वजह से आपका प्रॉफिट क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। लेकिन गुडविल क्या कहता है? गुडविल कहता है सर मेरे को नॉर्मल कंडीशन में कैलकुलेट करो, मेरे को किस कंडीशन में कैलकुलेट करो, नॉर्मल कंडीशन में कैलकुलेट करो, मैं एबनॉर्मल की बात नहीं करने वाला हूं। सही है कि नहीं है? जैसे अभी, अ, एक द-, कुछ दिन पहले हमारे घर में एक ऐसे ही कोई चर्चा चल रही थी, तो हमारे एक रिश्तेदार हैं, उन्होंने कहा कि यार वो, अ, क्या कहते हैं, अ, बाबू होने वाला है। मैंने कहा अच्छी बात है, बाबू होने वाला है। तो जब भी कभी भी, अ, ऐसा लड़का या लड़की वाला जब, अ, बाबू होने वाला रहता है तो सब ये कहते हैं कि लड़का होने वाला है, कोई नहीं कहता कि लड़की होने वाली है। कारण बताओ इसका। प्रॉफिट नहीं देखते, लाइबिलिटी और एसेट्स को एनालाइज करते हैं। वी आर द कॉमर्शियल, हमको क्या करना है, एसेट्स और लाइबिलिटी को जानना है। एसेट्स यानी जस्ट लाइक अ लड़का, लाइबिलिटी यानी जस्ट लाइक अ लड़की। होता है कि नहीं होता? होता है ना। तो ठीक उसी प्रकार से आपको देखो भाई, किसी को अगर, अ, इंसान है तो इंसान का लड़का क्या होगा, इंसान की औलाद इंसानियत होगी ना, गाय गोरू थोड़ो ना होगी। और मान लो किसी को हो जाए तो, एक बार ऐसे एक बच्चा मेरे पास आया, उसने कहा सर एक लड़की है, एक, अ, यहीं कहीं नाम नहीं मुझे याद आ रहा है, कह रही सर उसके सांप पैदा हुआ है। मैंने कहा सांप पैदा हुआ है? कह रहे हाँ सर ये देखो वीडियो। मैंने कहा अरे बस करो यार, बताओ नॉर्मल की एबनॉर्मल मान लो हो जाता तो, नॉर्मल या एबनॉर्मल, ठीक है चलो आओ। लेकिन अब इसका हम ट्रीटमेंट क्या करेंगे सर? मान लीजिए ऐसी कोई घटना हमारे सामने आ जा रही है तो हम इसका ट्रीटमेंट क्या करेंगे? तो ध्यान दीजिएगा, अगर नॉर्मल है और नॉर्मल होने के बाद लॉस, सॉरी एबनॉर्मल है और एबनॉर्मल होने के बाद अगर ये लॉस हो जा रहा है तो हमको इसको निगलेक्ट करना पड़ेगा, यानी इसको हटाना पड़ेगा। और इसको हटाने के लिए जब हम इसको पहले से घटा चुके हैं, दोबारा इसको हमें क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा इन द Valuation of the goodwill. In the valuation of the क्या? गुडविल। यानी कोई भी एबनॉर्मल लॉस अगर है आपके प्रॉफिट में शामिल है तो जब आप गुडविल को कैलकुलेट करोगे तो आप उस एबनॉर्मल लॉस को क्या कर दोगे? रिवर्स कर दोगे, यानी उसको क्या कर दोगे? जोड़ दोगे। और अगर कोई सर प्रॉफिट है, मान लीजिए कोई एबनॉर्मल प्रॉफिट अगर शामिल है तो बेटा जिस तरीके से आपने एबनॉर्मल लॉस को उल्टा किया तो आप एबनॉर्मल प्रॉफिट को भी उल्टा कर दोगे, यानी पहले आप जोड़े थे अब आप उसे क्या कर दोगे? घटा दोगे। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आ गया कि नहीं आ गया? इतना ट्रांजेक्शन समझ में आ गया? अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं, ये एबनॉर्मल समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं आपके नॉर्मल इवेंट की। आपके किसकी बात करते हैं? नॉर्मल इवेंट की। देखो नॉर्मल इवेंट की जब आप बात करते हो ना, तो नॉर्मल इवेंट भी दो तरीके से ही होता है। कितने तरीके से होता है आपका? दो तरीके से। उस नॉर्मल इवेंट की वजह से आपको क्या होगा, या तो लॉस होगा या तो आपको क्या होगा, प्रॉफिट होगा। या तो लॉस होगा या तो क्या होगा आपका, प्रॉफिट होगा। लेकिन ध्यान से सुनिएगा, ये जो नॉर्मल इवेंट है ना, ये नॉट इंक्लूडेड हैं। ये क्या है बेटा? नॉट इंक्लूडेड हैं। सर नॉट इंक्लूडेड का मतलब क्या है कि ये हुए तो हैं लेकिन इनको आपने शामिल ही नहीं किया। ये हुए तो हैं लेकिन इनको क्या नहीं किया आपने, शामिल नहीं किया। जैसे पार्टनर को सैलरी देना था, तो पार्टनर को सैलरी अगर आप दे रहे हो तो ये नॉर्मल है कि एबनॉर्मल है, ये बताओ। सर नॉर्मल है, लेकिन आपने उसको शामिल ही नहीं किया। तो अगर आपने उसको शामिल नहीं किया तो प्रभु अब एक काम करिए, अब शामिल कर दो, क्या दिक्कत है। मतलब अगर कोई नॉर्मल लॉस है जो कि नॉट इंक्लूडेड है, नॉर्मल लॉस है या नॉर्मल एक्सपेंस है जो कि क्या है बेटा, नॉट इंक्लूड है, तो अब इंक्लूड कर दो, यानी अब उसको क्या कर दो आप, माइनस कर दो। और अगर सर मान लीजिए वही नॉर्मल आपके लिए प्रॉफिट होता, वही नॉर्मल आपके लिए क्या होता है भैया, प्रॉफिट होता, तो फिर उसको आप क्या करते बेटा, जल्दी से बताओ। अब इंक्लूड कर दो, यानी आप उसे क्या कर दो, आप ऐड कर दो। क्या कर दो आप, ऐड कर दो। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया। तो ये चार पॉइंट आपको याद रखने हैं। एबनॉर्मल प्रॉफिट है तो उसे क्या करना है, एबनॉर्मल लॉस है तो उसे क्या करना है, नॉर्मल लॉस है नॉट इंक्लूड तो क्या करना है, नॉर्मल प्रॉफिट नॉट इंक्लूड तो क्या करना है। बताइए बातें समझ में आ गई कि नहीं आ गई? बताइए बेटा बातें समझ में आ गई कि नहीं आ गई? अब एक पॉइंट और आपको लिखना है और वो क्या है आपका, नॉन ऑपरेटिंग इनकम।
Non operating income. Sir ये क्या बवाल है, नॉन ऑपरेटिंग इनकम क्या होता है? देखो एक ऐसी इनकम, अच्छा ऑपरेटिंग इनकम क्या होता है पहले ये बताओ। ऑपरेटिंग इनकम का मतलब जिस बिजनेस को आप कर रहे हो उस बिजनेस से रिलेटेड जो इनकम आ रही है वो हो गई ऑपरेटिंग इनकम। जैसे सपोज करिए कि आप क्या कर रहे हो कि आपकी एक किराना की दुकान है। आपकी कौन सी दुकान है? किराना की दुकान है। किराना मतलब वही दाल चावल गेहूँ मसाला ये सब बेचना। तो इससे जो आपको इनकम आएगी वो आपकी क्या हो जाएगी? ऑपरेटिंग इनकम हो जाएगी। लेकिन बीच बीच में आप क्या कर रहे हो, शेयर मार्केट में भी पैसा लगा रहे हो। कहाँ लगा रहे हो पैसा? शेयर मार्केट में। और शेयर मार्केट से आपको पैसा मिल गया तो ज़रा सोच के बताओ ये ऑपरेटिंग इनकम या नॉन ऑपरेटिंग इनकम? रेगुलर तो नहीं लगा रहे हो ना कि आप यही काम कर रहे हो। अगर आप यही काम करते हैं, सपोज करिए you are the stock broker, तो अगर आप स्टॉक ब्रोकर होते तो आप जो शेयर से पैसा कमा रहे हो वो आपकी ऑपरेटिंग इनकम हो जाती ना, तो आपकी क्या हो जाती? ऑपरेटिंग इनकम। समझ में आ गया? तो अगर कोई नॉन ऑपरेटिंग इनकम है तो उसे भी आप क्या करना पड़ेगा, लेस करना पड़ेगा, यानी माइनस करना पड़ेगा। तो ये छः पॉइंट आपको याद रखने हैं। कितने? सात पॉइंट, सॉरी नहीं नहीं हो, पाँच पॉइंट हो। कितने पॉइंट है आपके? पाँच पॉइंट। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? क्या पाँच पॉइंट सर कैसे, हमको तो दिख ही नहीं रहे हैं। हम दिखा दें? हाँ हम दिखाएं बेटा? किसको किसको नहीं दिख रहा है? देखो पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, चौथा पॉइंट, और ये क्या निकल के आ गया? पांचवा पॉइंट। समझ में आ गया बेटा? पक्का? चलो फिर अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे नेक्स्ट हेडिंग लिखिए ज़रा। अभी इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन करवाएंगे आप, ठीक है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन करवाएंगे, परेशान ना होइएगा। फिलहाल अगला हेडिंग लिखिए, super profit method. Super profit method, super profit method. आइए इसको समझते हैं। देखो जब आप सुपर प्रॉफिट मेथड की बात करते हो, देखो एवरेज प्रॉफिट मेथड में आपने कितने स्टेप पढ़े थे, याद करो, दो स्टेप पढ़े थे। और इसमें भाई एक बात बताओ, ये एवरेज से बड़ा है कि छोटा है? सर बड़ा है, नाम से देखो, ये सुपर है, ये क्या है आपका? सुपर। और दूसरी बड़ी बात, ये दूसरे नंबर पे है, यानी बड़ा होगा कि छोटा होगा? ये ऑब्वियसली बड़ा होगा। तो इसमें बेटे आपको चार स्टेप पढ़ने हैं। कितने स्टेप याद रखने हैं? चार स्टेप याद रखने हैं, ठीक है। लिखो ज़रा हेडिंग डाल के, there are following step, there are following step. चलिए सबसे पहला स्टेप देखते हैं हम। सबसे पहला हमारा स्टेप है बाबू, calculate average profit, calculate average profit O R और करंट प्रॉफिट, करंट प्रॉफिट। अच्छा एक बात बताइए, करंट प्रॉफिट निकालने के लिए हम क्या करेंगे? बताइए, करंट प्रॉफिट निकालने के लिए क्या करेंगे? जैसे मान लीजिए आपका एक साल का ही Business है, तो एक साल के Business में एवरेज प्रॉफिट वही रहेगा जो आपका करंट का प्रॉफिट रहेगा। और करंट ईयर का प्रॉफिट आप कैसे निकालेंगे? जो भी दिमाग में आया कमेंट ज़रूर करिएगा। मैं बताऊं? अरे यार ट्रेडिंग Account बनाएंगे, पीएल Account बनाएंगे, इतना सोचने की क्या ज़रूरत है, है? इतना सोचने की क्या ज़रूरत है? फ़िलहाल आपको इतना नहीं करना है, आपको ये चीज़ें दी रहेंगी, यानी करंट ईयर प्रॉफिट आपको दिया रहेगा, ठीक है। अच्छा एवरेज प्रॉफिट आपको निकालना है, तो एवरेज प्रॉफिट का फॉर्मूला पता है कि नहीं पता? हाँ भाई, एवरेज प्रॉफिट का फॉर्मूला पता है कि नहीं पता? अभी अभी तो बताया है, है ना। तो एक काम करिए, जल्दी से लिख लीजिए एवरेज प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या है। एवरेज प्रॉफिट का फॉर्मूला हमारा total profit, total profit divided total number of year, total number of year, total चलिए आइए देखते हैं। अब देखिए ये वाला हो गया हमारा। अब बाबू हमारा दूसरा स्टेप देखिए, हमारा दूसरा स्टेप है कैलकुलेट नॉर्मल प्रॉफिट। कैलकुलेट हमारा नॉर्मल प्रॉफिट, यहाँ का भी बंद कर दो, कैलकुलेट नॉर्मल प्रॉफिट। अच्छा, कैलकुलेट नॉर्मल प्रॉफिट, इसका फॉर्मूला क्या है, ध्यान दीजिएगा। नॉर्मल प्रॉफिट का फॉर्मूला है बेटा आपका normal profit is equal to capital employed, capital employed, capital employed का मतलब जानते हो, जो कैपिटल लगाई गई है। जैसे चार पार्टनर हैं, चारों पार्टनर की कैपिटल जोड़ लीजिए, ठीक है। तो capital employed into rate upon hundred आपका क्या आ जाएगा, नॉर्मल प्रॉफिट आ जाएगा। और ये जो रेट अपॉन हंड्रेड है ये आपको क्या किया रहेगा बेटा, गिवन रहेगा इन क्वेश्चन, ठीक है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक। अच्छा एक चीज़ और सुनिए भैया, जैसे कभी-कभी क्या होता है कि आपको कैपिटल एम्प्लॉयड प्रश्न में दे देता है, क्वेश्चन में दे देता है, लेकिन कभी-कभी प्रश्न में क्वेश्चन, अ, आप, अ, क्वेश्चन में आपको कैपिटल एम्प्लॉयड नहीं देता। तो अगर नहीं देता तो उसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो लिखिए ज़रा कैपिटल एम्प्लॉयड, इसका भी फॉर्मूला लिख लीजिए अगर नहीं दिया है तो। कैपिटल एम्प्लॉयड का फॉर्मूला है total assets, total assets minus liability, total liability, total assets minus total liability, ठीक है। तो अगर कैपिटल एम्प्लॉयड दिया है तब तो बहुत अच्छी बात है, और सपोज करिए कि अगर नहीं दिया तो आप ये फॉर्मूला क्या कर लीजिएगा, लगा लीजिएगा, total assets minus total liability, ठीक है। अब हम बात करते हैं अपने तीसरे स्टेप की। पहले दूसरे स्टेप में किसी को कोई दिक्कत तो नहीं ना। अब देखो तीसरा स्टेप क्या कहता है, कहता है कैलकुलेट सुपर प्रॉफिट। कैलकुलेट क्या करता है, सुपर प्रॉफिट। सुपर प्रॉफिट यानी सुपरमैन। तो सुपर प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, ध्यान देंगे। सुपर प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है step one minus step two. बताओ, step one minus step two, ठीक है बेटा। तो step one minus step two मतलब क्या? एवरेज प्रॉफिट दिया रहेगा या तो करंट प्रॉफिट दिया रहेगा। एवरेज प्रॉफिट दिया रहेगा या तो क्या दिया रहेगा? करंट प्रॉफिट दिया रहेगा। ये हो गया हमारा स्टेप वन। स्टेप टू क्या है? नॉर्मल प्रॉफिट जो अभी अभी हमने निकाला, तो उसमें से माइनस कर देंगे, आपका क्या निकल के आ जाएगा? सुपर प्रॉफिट निकल कर आ जाएगा। आपका क्या निकल के आ जाएगा? सुपर प्रॉफिट निकल कर आ जाएगा। अब बारी हमारे लास्ट स्टेप की, और वो लास्ट स्टेप जिसके लिए इतना हमने पापड़ बेला, यानी calculate goodwill amount, calculate goodwill amount. और इसका फॉर्मूला होता है सुपर प्रॉफिट, इसका फॉर्मूला होता है super profit into number of year purchase, number of year purchase. अच्छा, ये नंबर ऑफ ईयर परचेज कहाँ दिया रहेगा? क्वेश्चन में आपको दिया रहेगा, गिवन इन क्वेश्चन। बताइए मैंने क्या कहा था? एवरेज प्रॉफिट से भी ज़्यादा सरल क्या है आपका? सुपर प्रॉफिट है। है कि नहीं है? है कि नहीं है? पूछो कैसे, पूछो। देखो पहला स्टेप तो आप ऑलरेडी पढ़ के आए हो, पहला स्टेप तो पहले पढ़ के आए हो कि नहीं पढ़ के आए हो? और तीसरे स्टेप में तो खाली माइनस करना है। चौथा स्टेप भी आप ऑलरेडी पढ़ के आए हो, तो बचा क्या? सिर्फ एक ही स्टेप तो बचा, कैलकुलेट क्या? नॉर्मल प्रॉफिट। और नॉर्मल प्रॉफिट का भी फॉर्मूला क्या? Capital employed into rate upon hundred. तो रेट वो भी दिया रहेगा और कैपिटल एम्प्लॉयड भी दिया रहेगा, और नहीं भी दिया तो काहे टेंशन। क्या फार्मूला है? टोटल एसेट्स माइनस क्या आपका टोटल लाइबिलिटी। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? खत्म कहानी यहीं पे। सवाल किया जाए, ये शुरू करते हैं। नोट करिए जल्दी से, सभी लोग नोट करेंगे। लाओ बेटा क्वेश्चन करते हैं। अब देखो क्वेश्चन क्या है। देखिए क्वेश्चन आपसे कहता है कि आपको एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच साल का प्रॉफिट आपको दिया है पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार, एक लाख बीस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार, एक लाख आपका कितना, बीस हज़ार। पहले साल के प्रॉफिट में लॉटरी इनकम इंक्लूड है कितना, दस हज़ार। लॉटरी इनकम कितना इंक्लूड है आपका, दस हज़ार। दूसरे वाले में आपका loss by accident, loss by accident. अच्छा, ये एक्सीडेंट होना नॉर्मल है या एबनॉर्मल है? नॉर्मल है ना। और उसका प्राइस कितना था आपका, पाँच हज़ार। ये आपके दूसरे साल के प्रॉफिट में छुपा है। फिर उसके बाद सत्तर हज़ार में income from investment, income from investment, और ये कितना है आपका, मान लीजिए दस हज़ार है। इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट कितना है आपका, दस हज़ार है, ठीक। उसके बाद एक और पॉइंट यहाँ लिखिए, अस्सी वाले में लिखिए, लिखिए machine purchase, machine purchase of rupees one lakh, machine purchase of rupees one lakh treated as, treated as repair expense, treated as repair expense, ठीक है, ट्रीटेड एज रिपेयर एक्सपेंस, हाँ जी, एक लाख, ठीक। अब यहाँ पर स्टार दे के लिखिए कैपिटल एम्प्लॉयड, कैपिटल एम्प्लॉयड, बेटा ये बारह लाख नहीं है, एक लाख बीस हज़ार है। कैपिटल एम्प्लॉयड है आपका बारह लाख, कितना है आपका, बारह लाख, ठीक है। कैपिटल एम्प्लॉयड कितना है, बारह लाख। रेट ऑफ रिटर्न है दस परसेंट। रेट ऑफ रिटर्न कितना है? दस percent. And rate of depre-, depreciation, rate of depreciation मान लीजिए आपका पाँच परसेंट पर एनम है। रेट ऑफ डेप्रिसिएशन कितना है आपका? पाँच परसेंट पर एनम है। क्वेश्चन समझिए ध्यान से। क्वेश्चन क्या कहता है आपसे? क्वेश्चन कहता है कि आपके पास प्रॉफिट दिया है पहले साल का पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार और एक लाख बीस हज़ार, और इसमें क्या एडजस्टमेंट है? पचास हज़ार में लॉटरी इनकम है। तो क्या करेंगे इस लॉटरी इनकम को? जल्दी से बताइए, इस लॉटरी इनकम को क्या करेंगे आप? माइनस कर देंगे। लॉस बाय एक्सीडेंट क्या करेंगे? ये ऑलरेडी घटाया गया होगा, नॉर्मल एक्सपेंस है ना, क्या करेंगे इसको? जोड़ देंगे। इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट ये जोड़ा गया होगा, ये तो है हमारे लिए नॉन ऑपरेटिंग इनकम ना, क्या करेंगे इसको? माइनस कर देंगे। और एक चीज़ ज़रा यहाँ पे आप लोग पढ़िए, कहता मशीन परचेज, आपने एक मशीन परचेज की जिसका प्राइस कितना है? एक लाख। अच्छा, आपने क्या किया कि एक लाख का मशीन खरीदा और इसको आपने नॉर्मल एक्सपेंस में ट्रीट कर दिया। आपने क्या ट्रीट कर दिया? Normal expense. अगर आपने नॉर्मल एक्सपेंस की तरह अगर ट्रीट किया है तो आपने इसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाया होगा कि नहीं दिखाया होगा? बताइए, दिखाया होगा कि नहीं दिखाया होगा? दिखाया होगा ना। तो क्या ये मशीन प्रॉफिट एंड लॉस में जाता है या बैलेंस शीट में जाता है? बैलेंस शीट में जाता है ना। तो आपकी वजह से बताइए प्रॉफिट बढ़ा होगा कि घटा होगा? इस एक लाख की वजह से प्रॉफिट बढ़ा होगा कि घटा होगा? घटा होगा ना। तो क्या करेंगे? रिवर्स कर देंगे कि नहीं कर देंगे? और रिवर्स करेंगे कितने रुपए से? एक लाख से कर देंगे कि नहीं कर देंगे? थोड़ा सा दिमाग लगाइए, हाँ या ना में जवाब दीजिए। अब एक चीज़ और देखिए, जब आपने इसको नॉर्मल एक्सपेंस की तरह ट्रीट किया होगा, इसका मतलब आपने उस पर डेप्रीसिएशन भी तो नहीं दिया होगा। तो अगर आपने डेप्रीसिएशन नहीं दिया तो अब आपको देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा? बताइए ज़रा, देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा? देना पड़ेगा ना। तो डेप्रीसिएशन अमाउंट कितना? एक लाख का पाँच परसेंट यानी कितना? पाँच हज़ार। क्या करेंगे, जोड़ेंगे कि घटाएंगे? बताइए ज़रा, जोड़ेंगे कि घटाएंगे? आंसर है घटा देंगे। तो देखो बेटा, सबसे पहले अब हम क्या करते हैं, चलिए निकालते हैं, शुरू से शुरू करते हैं। अब सबसे पहले आप एक्चुअल प्रॉफिट पता करिए। क्या पता करिए आप? एक्चुअल प्रॉफिट। तो एक्चुअल प्रॉफिट कैसे पता करेंगे? देखो ज़रा, पहले साल का प्रॉफिट है आपका कितना? पचास हज़ार। तो इस पचास हज़ार में लॉटरी इनकम क्या करेंगे बताओ ज़रा जल्दी से, जोड़ेंगे कि घटाएंगे? घटा देंगे। कितना घटा देंगे? दस हज़ार। बेटा कितना है एक्चुअल, पहले साल का एक्चुअल प्रॉफिट कितना आ गया आपका? चालीस हज़ार आ गया कि नहीं आ गया? ठीक। अब दूसरे साल में देखिए साठ हज़ार। बताइए लॉस बाई एक्सीडेंट क्या करेंगे? नॉर्मल है कि अब नॉर्मल है? नॉर्मल है ना, क्या करेंगे? जोड़ देंगे। कितना जोड़ देंगे? पाँच हज़ार। तो आपका एक्चुअल प्रॉफिट कितना आ गया आपका? पैंसठ हज़ार आ गया कि नहीं आ गया? फिर तीसरे साल का प्रॉफिट देखिए, तीसरे साल का प्रॉफिट कितना है आपका? सत्तर हज़ार। और इसमें इनकम ऑन इन्वेस्टमेंट है, तो इनकम ऑन इन्वेस्टमेंट यानी नॉन ऑपरेटिंग इनकम है ना, तो इसको क्या करेंगे? दस हज़ार माइनस कर देंगे, तो यहाँ बैलेंस कितना आ जाएगा आपका? बताइए ज़रा जल्दी से मुझे। साठ हज़ार रुपया। कितना आ जाएगा आपका? साठ हज़ार। अब चौथे साल देखिए, चौथे साल आपका अस्सी हज़ार का प्रॉफिट था और एक लाख आपने जो आपका रेवेन्यू, जो आपका कैपिटल एक्सपेंस है उसको आपने क्या बना दिया? रेवेन्यू एक्सपेंस बना दिया। तो अब उसको रिवर्स करना मतलब इसको एक लाख क्या करेंगे अब हम यहाँ पे जोड़ देंगे, और एक लाख जोड़ने के बाद हम इसमें डेप्रीसिएशन घटाएंगे कि नहीं घटाएंगे? क्योंकि डेप्रीसिएशन चेक करो, इधर देखो, जब आपको मैं ये बॉक्स बना रहा था तो नॉर्मल एक्सपेंस बताया था कि नहीं बताया था? बताओ, नॉर्मल एक्सपेंस आपका डेप्रीसिएशन है कि नहीं है? तो उसको क्या करेंगे हम? घटा देंगे कि नहीं घटा देंगे? और कितना घटाएंगे बेटा? पाँच हज़ार। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? तो एक लाख अस्सी हज़ार माइनस पचहत्तर हज़ार माइनस पाँच हज़ार, तो बैलेंस कितना आ जाएगा? एक लाख पचहत्तर हज़ार आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? और फिर पाँचवें साल बताओ, पाँचवें साल तो कोई ट्रीटमेंट नहीं है ना? बताओ भैया, पाँचवें साल क्या कोई ट्रीटमेंट है? हाँ जी, नहीं है। अरे भैया पाँचवें साल कोई ट्रीटमेंट ही नहीं है, ऐसे कैसे है? एक ट्रीटमेंट तो है, एक ट्रीटमेंट तो है गुरु, बताओ क्या? लगा लो अपने दिमाग का जितना भी आपको लगाना है, आपको मामा ठाकुर की कसम, जितना दिमाग लगाना हो लगा लीजिए। बिल्कुल करेक्ट आंसर है सर डेप्रीसिएशन। अरे दो चौथे साल लगाए तो क्या पाँचवें साल डेप्रीसिएशन नहीं लगाओगे क्या? तो डेप्रीसिएशन आपका पाँचवें साल का ट्रीटमेंट है। लेकिन अब यहाँ पे आपको पता है कि डेप्रीसिएशन या तो एस एल एम या तो डब्ल्यू डी बी, लेकिन अगर कुछ नहीं दिया तो क्या मानेंगे? एस एल एम ना। तो यानी अगले साल का भी डेप्रीसिएशन आपका कितना आ जाएगा? पाँच हज़ार। तो यहाँ बैलेंस कितना आ गया आपका? एक लाख पंद्रह हज़ार रुपया।
समझ में आया कि नहीं आया? जानते हो ये पाँच हज़ार ना सिर्फ कहने का मतलब ये है कि सिर्फ और सिर्फ दस या बीस परसेंट बच्चे ही इसको ट्रीट करेंगे, बाकी सब छोड़ देंगे, बाकी सब इस पाँच हज़ार को छोड़ देंगे। लेकिन बेटा आपको याद रखना है, गलती नहीं करनी है। समझ में आ गया बेटा? अब जल्दी से जोड़ो और मुझे पहला स्टेप बताओ। हमारा पहला स्टेप क्या था? हमारा पहला स्टेप क्या था जल्दी से बताओ। पहला स्टेप था हमारा calculate average profit. Total profit कितना आया है जोड़ेंगे और बताएंगे। चालीस हज़ार, चालीस हज़ार प्लस पैंसठ हज़ार प्लस साठ हज़ार प्लस एक लाख पचहत्तर हज़ार प्लस एक लाख पंद्रह हज़ार। टोटल प्रॉफिट हमारा आ गया आपका चार लाख पचपन हज़ार रुपया। डिवाइड करेंगे किससे? पाँच से। डिवाइड करिए पाँच से, आंसर आ गया आपका कितना? इक्यानबे हज़ार रुपया। पहला स्टेप कंप्लीट, पहला स्टेप कंप्लीट कि नहीं कंप्लीट हो गया? अब दूसरा स्टेप क्या था, क्या? कैलकुलेट नॉर्मल प्रॉफिट। तो नॉर्मल प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या था? कैपिटल एम्प्लॉयड। और कैपिटल एम्प्लॉयड कितना दे रखा है आपको? बारह लाख, है ना। और बारह लाख का कितना परसेंट? दस परसेंट। तो भैया बारह लाख और बारह लाख का दस परसेंट। बेटा थोड़ा सा वैल्यूएशन में गड़बड़ी हो जाएगी, इसको बारह लाख ना मान के इसको मान लीजिए, हम्म, दस करें, इसको नौ लाख मान लीजिए, ठीक है। तो कितना मान लीजिए? नौ लाख, नहीं तो कैलकुलेशन में गड़बड़ी हो जाएगी। जहाँ आपने बारह लाख लिखा था वहाँ पे क्या लिख लीजिए आप लोग? नौ लाख लिख लीजिए, है ना भैया। यहाँ पे कितना लिख लीजिए? नौ लाख, ठीक है। अब बेटा बताओ यहाँ पे कितना आ जाएगा? काटेंगे, कितना आ गया? नब्बे हज़ार, है ना। कितना आ जाएगा आपका? नब्बे हज़ार। चलिए तीसरा स्टेप बताइए, कैलकुलेट सुपर प्रॉफिट। फॉर्मूला क्या है? Step one minus step two, यानी इक्यानबे हज़ार माइनस नब्बे हज़ार। तो सुपर प्रॉफिट कितना आ गया आपका? एक हज़ार। Step four, calculate goodwill. Formula क्या? Super profit into number of year purchase. देखो क्वेश्चन में क्या नंबर ऑफ ईयर परचेज आपको दे रखा है? कहीं दिया है नंबर ऑफ ईयर परचेज? तो अगर कहाँ दिया है भाई? नहीं दिया ना। तो अगर नहीं दिया तो आप यहाँ पे क्या मान लीजिएगा? एक मान लीजिएगा। तो यहाँ पे क्या हो गया? एक हज़ार। तो एक हज़ार गुणे एक यानी गुडविल आ गई आपकी कितनी? एक हज़ार रुपया।
ठीक है, गुडविल कितनी आ गई आपकी? एक हज़ार रुपया। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बताओ बेटा जी, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? हम्म, देखो अब सवाल ये उठता है कि सर हम यहाँ पे एक क्यों माने? मानने को तो दो भी मान सकते थे, मानने को तो दस भी मान सकते थे, लेकिन सबसे सिंपल यूनिट क्या होती है आप? जब कोई भी रेशियो नहीं दिया रहता तो हम क्या मानते हैं? एक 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 एक, है ना? सही है कि नहीं हो? सही है ना? बस ठीक है, और क्या चाहिए? समझ में आ गया बेटा? तो हमारा ये दो स्टेप यहाँ पे कंप्लीट होता है। तो अब हम बात करते हैं, देखो मुस्कुराहट आ रही है कि नहीं चेहरे पे, ये बताइए पहले। मुस्कुराहट आ रही है चेहरे पे? आने लगी थोड़ी थोड़ी? गुडविल जिसका डर था वो धीरे धीरे जाने लगा कि नहीं जाने लगा? बताओ, जाने लगा ना? तो लेक्चर शेयर करोगे कि नहीं शेयर करोगे? वो आपकी इच्छा, वो आपकी इच्छा भैया, हमारा काम पढ़ाना है, बाकी आपका काम है जो मन कहे वो कहे। अब देखो हमारा अब अगला टॉपिक हमारा क्या है बेटा? कैपिटलाइजेशन प्रॉफिट मेथड। और सुनो, कैपिटलाइजेशन प्रॉफिट मेथड मैंने आपसे क्या कहा था, ये सबसे ज़्यादा इजी मेथड है। अब आप कहोगे सर ऐसे काहे कह रहे हो, आओ तुमको दिखाते हैं, लेके चलते हैं तुमको हम कहाँ, कैपिटलाइजेशन प्रॉफिट मेथड की दुनिया में। कैपिटलाइजेशन, अभी देखो आपकी किताब से हम सवाल नहीं करवा रहे हैं, आपकी किताब से सवाल हम अगली क्लास में करवाएंगे, समझ में आ गया? तो अभी सिर्फ आपको हम पूरा का पूरा मेथड बता रहे हैं ताकि, अ, सारा का सारा आप कॉन्सेप्ट जानते रहिए। जब कल हम आपको ये पूरा आपकी मॉड्यूल से क्वेश्चन सॉल्व करवाएंगे तो आपको ये नहीं फिर मन में लाना होगा कि सर कौन सा मेथड, कहाँ का मेथड, कैसा मेथड, ठीक है भैया। कैपिटलाइजेशन मेथड, तो कैपिटलाइजेशन मेथड के बेटे कितने स्टेप हैं जल्दी से बताओ। स्टेप नहीं बेटा, कितने मेथड हैं? दो मेथड है। पहला क्या है आपका, जल्दी से बोलो, पहला क्या है आपका? एवरेज कैपिटलाइजेशन। अच्छा, एवरेज की जगह आप एक शब्द और लिख, एवरेज के साथ एक शब्द और जोड़ सकते हो, क्या? Average profit capitalisation method, average profit capitalisation method, ठीक है बेटा। दूसरा बेटा, दूसरा है आपका super profit capitalisation method, super profit capitalisation method.
अब देखो नाम भले इनका बहुत लंबा चौड़ा है, लेकिन इनके जो स्टेप है ना बहुत इजी हैं। अब देखो एक बार मेरे साथ घटना क्या हुई थी कि मैं अपने एक रिश्तेदार के यहाँ गया था खाना खाने के लिए, ठीक है, इनवाइट किया था उन्होंने मुझे। अच्छा, मेरा जो शरीर है वो थोड़ा भारी शरीर है, नब्बे अस नब्बे पंचानवे किलो का हूँ मैं, अभी तो फ़िलहाल थोड़ा कम हो गया है। तो उस समय जब मैं गया था तो एक वन ज़ीरो फाइव के जी का था मैं, एक सौ पाँच के जी, एक कुंटल के बराबर, एक कुंटल से पाँच किलो ज़्यादा। तो अच्छा, मेरी डाइट बहुत कम है, ठीक है। आप मेरे साथ अभी कभी खाने बैठोगे ना तो आपसे कम मैं खाऊंगा, ऐसा नहीं कि पेट नहीं भरेगा, पेट भरेगा मेरा, बट ये है कि पाचन तंत्र मेरा थोड़ा ज़्यादा मजबूत है। तो वो मेरे सामने आ, कम से कम कुछ नहीं तो नौ रोटी, नौ दस रोटी, बढ़िया इतना चावल और ये कटोरा सब्जी और दाल लेकर आए। अरे भैया ले लपेटो, हमारे यहाँ ऐसे होता है। हम कहे हैं ये क्या है यार, हम कहे यार इतना इतना कौन खाएगा? कहे आप खाएंगे। मैंने कहा मालिक मैं इतना नहीं खाता। अरे शर्माइए नहीं, आप शर्मा रहे हैं। मैंने कहा नहीं खाता भाई, ज़्यादा से ज़्यादा एक रोटी दो रोटी, चलो आप प्यार से कहोगे मैं तीन रोटी खा लूँगा, लेकिन ये कहो अगर तीन खाऊंगा तो चावल नहीं खाऊंगा। मेरा फुल डाइट है, रोटी भी खाना है चावल भी खाना है, कुछ नहीं ऐसा परहेज नहीं करना है, रोटी चावल सब खाना है, ठीक है। तो आप यही सोचो कि शरीर देख के लोगों को लगता होगा कि गुरुजी तो एकदम बैठते होंगे तो कई कुंटल लपेट देते होंगे। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मैं कैपिटलाइजेशन मेथड की तरह हूँ। देखो नाम भले लंबा चौड़ा है, super capitalisation profit method, super profit capitalisation method, लेकिन यहाँ पे जो आप गुडविल निकालोगे ना, इसका फॉर्मूला देखो सिर्फ एक ही स्टेप में है। इसका फॉर्मूला कितने स्टेप में है? सिर्फ एक स्टेप में है। और वो फॉर्मूला क्या है? Goodwill is equal to super profit. Goodwill is equal to क्या आपका? Super profit into hundred upon rate. बताओ कहाँ तुम एवरेज में दो स्टेप फॉलो करते थे, सुपर में तुम चार स्टेप फॉलो करते थे, और यहाँ पे सिर्फ एक स्टेप फॉलो कर रहे हो और आपका गुडविल आपके सामने आ गया। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? लेकिन भैया सुपर तक पहुँचने के लिए कितने जुगाड़ करने पड़ेंगे? सुपर सुपर तक पहुँचने के लिए आपको तीन स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे, याद है ना? Average profit method, normal profit method, last में वन माइनस टू, यानी step one minus step two. समझ में आया कि नहीं आया? अब इससे भी सरल तो एवरेज कैपिटलाइजेशन मेथड है। सर क्या बात कर रहे हो, कसम से कसम खिलवा लो। देखो पहला स्टेप कहता है कैलकुलेट।
कैपिटलाइज्ड वैल्यू। कहता क्या है आपका बेटा? Calculate capitalised value of average profit, capitalised value of average profit. अब ये सर कैसे निकलेगा? देखो एवरेज प्रॉफिट निकालना आता है कि नहीं आता? हाँ ना में जवाब दीजिए, आता है ना? तो बस क्या करो, average profit into hundred upon rate, आपका क्या आ जाएगा बेटा? Capitalised value of average profit आ जाएगा। बताओ पहला स्टेप समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब देखो दूसरा स्टेप, दूसरा स्टेप तो और इजी, दूसरा स्टेप तो और इजी है सर। क्या? कैलकुलेट कैपिटल एम्प्लॉयड। लो अब बताओ कैपिटल एम्प्लॉयड आता है कि नहीं आता कैलकुलेट करना? अभी देखो सुपर वाले में बताया था मैंने, क्या फॉर्मूला है कैपिटल एम्प्लॉयड का? हाँ फॉर्मूला क्या है? एसेट्स माइनस लाइबिलिटी। अच्छा एक बात बताओ, इस एसेट्स माइनस लाइबिलिटी को देखकर क्या याद आ रहा है? आपका पुराना प्यार याद आ रहा है कि नहीं याद आ रहा है? है? सर कौन सा पुराना प्यार है? अरे मैं उसकी बात नहीं कर रहा, ठीक है? हाँ नहीं मैसेज चेक करने लगो, उसकी बात नहीं कर रहा मैं, अकाउंटिंग इक्वेशन की बात कर रहा हूँ। Account याद आ, ठीक है, याद आया अकाउंटिंग इक्वेशन? यही तो है आपका पुराना प्यार। अलग बात है कि आपने किसी और को अपना प्यार मान लिया, लेकिन है तो यही ना। अब लास्ट स्टेप बेटा, कैलकुलेट गुडविल। सर क्या फॉर्मूला है? देखो स्टेप वन माइनस स्टेप टू। बताओ इजी था कि नहीं था? इजी था कि नहीं था? इससे ज़्यादा इजी फॉर्मूला आपको कहाँ मिलेगा? इससे ज़्यादा इजी मेथड आपको कहाँ मिलेगा भाई? ये रेट अप रेट आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा, एवरेज प्रॉफिट निकालना आपको आता है, कैपिटल एम्प्लॉयड निकालना आता है, स्टेप वन माइनस स्टेप टू कर दीजिए, आपका गुडविल निकल के आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? अब एक काम करो, ये जो ऊपर क्वेश्चन दिया गया है, क्या इसको हम कैपिटल सुपर कैपिटलाइजेशन और एवरेज कैपिटलाइजेशन से सॉल्व कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? हंड्रेड एंड टेन परसेंट कर सकते हैं। कहो तो करके दिखाएं, कहो तो करके दिखाएं, करके दिखा दें। चलो देखो मोबाइल चेक करना बंद करो, मुझे पता है आपको उनकी याद आ रही है, तो उनको याद ना करो बेटा, इसको याद करो, सुपर प्रॉफिट। चलो ये वाला पहले करते हैं। देखो सुपर प्रॉफिट कितना है तुम्हारा, चेक करो, एक हज़ार। ले उठा के पुट करो यहाँ पे, उठा के पटक दो यहाँ पे, एक हज़ार गुणे सौ, और रेट कितना था, दस था ना।
तो ले गुडविल कितनी आ गई तुम्हारी बताओ, ख़त्म। चलो अब ये वाला भी देखो, एवरेज प्रॉफिट कितना था तुम्हारा, चेक करो कहाँ गया, इक्यानबे हज़ार, यही ना, आओ इक्यानबे हज़ार, तो इक्यानबे हज़ार गुणे सौ भागे क्या दस, ये जीरो ये जीरो, कितना आ गया बताइए, नौ लाख दस हज़ार, सही है कि नहीं सही है? और उसके बाद कैपिटल एम्प्लॉयड आपको दे रखा था, सही कह रहा हूँ कि गलत कह रहा हूँ, कितना दे रखा था, नौ लाख, सही है कि नहीं है? अब उठा के पुट करो, क्या नौ लाख दस हज़ार माइनस कितना बेटा, नब नौ लाख, कितना आपका नौ लाख, तो बेटा गुडविल कितनी आ गई, देखो सेम क्वेश्चन उठाया था, इसी वजह से गुडविल भी हमारी क्या आ गई, सेम आ गई। कोनो दिक्कत होनी नहीं चाहिए। और अगर कोई दिक्कत है तो बेटा नीचे नंबर आपका चल रहा होगा स्क्रीन पे, उस नंबर पे आप हमें कॉल करके या व्हाट्सएप कर दीजिएगा, हम आपको बता देंगे। बाकी जो आपकी अगली क्लास होगी हम उसमें आपको मॉड्यूल जो आपका सेकंड मॉड्यूल है ना, सेकंड मॉड्यूल है, हाँ भाई सेकंड है फर्स्ट है, सेकंड मॉड्यूल है, तो सेकंड मॉड्यूल जो आपका है वो आप निकाल कर रेडी रखे रहिएगा, उसका हम एक एक क्वेश्चन आपको क्या कराएंगे, सॉल्व कराएंगे। तो आज के लिए बेटा बताओ इतना काफ़ी है ना, कितना था बताओ? तुम लोगों झूठे परेशान हो रहे थे सर गुडविल गुडविल, कहाँ गुडविल, क्या है गुडविल, ख़त्म हो गई। सिर्फ एक चीज़ बची है, बची है, एक क्या चार चीज़ बची है, जिसका नाम क्या है, meaning feature of a goodwill, factor affecting value of goodwill, need of valuation of goodwill, type of goodwill. ये थ्योरी बची है, प्रैक्टिकल तो निपटा चुके हो भाई, ठीक है, खत्म, गुडविल खत्म। अच्छा लगा शेयर कर देना, ठीक है, ठीक है भैया, शेयर कर देना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी हर दिन हम लोग ऐसे ही मिलते रहेंगे। आप सब अपना ख्याल रखिए, अपनी अपनी दुआओं में मुझे ज़रूर याद रखिएगा। याद रखे रहोगे तभी हम सुरक्षित रहेंगे, जान रहे हो ना, पता चला है निकल लिए तो पेपरों तुम्हारा गड़बड़ा जाएगा। चलो ख्याल रखो आप सभी अपना। जय भोलेनाथ।